बिसमिल्लाहिर्णालीर्रहीम असलाम आलेकुम इस्टूदेंट्स वेलकुम टू नान खुलास एंद फ्री एड्यूकेशन फॉर अलेकुम देर्सूदेंट्स मैसल्फ शाज़जाज शरीफ इसटीचर आज का लेक्ट्ट्र नमबर 7 9 लिए और आज का टॉपिक एस सेम एस ल क्लॉसिफिकेशन ओफ डिजिटल कंप्यूटर जैसा के हमने लेक्ट्र 1 में डिसकस किया था लेक्ट्र 2 में क्लॉसिफिकेशन डिसकस की थी और लेक्ट्र 3 में भी हमने क्लॉसिफिकेशन डिसकस की है और आज हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा क्लॉसिफिकेशन of digital computers का तो जैसा के हमने discuss किया था lecture 1 में lecture 5 में discuss किया था super computer और mainframe computer को और lecture 6 में हमने discuss किया था mini computers और micro computers को और आज हमने discuss करना है further classification अब micro computers को further divide किया गया है multiple types में micro computers को micro computers हम already discuss कर चुके थे अब हम उनकी types discuss करेंगे हमारे पास सबसे पहले-पहले micro computer की type आती है category आती है desktop computer की फिर notebook computers हैं और उसके बाद laptop computers हैं फिर आती है palm top computers and next है PDA computers तो यह हम सब discuss करेंगे step by step okay first हमारे पास जो micro computer की type है वो desktop computer है desktop computers also called personal computers और PCs desktop computers को हम personal computers भी कहते हैं या इसकी short form use होती है PC इसको हम PC भी कहते हैं mostly preferred by home user यह ज्यादे तर कहां इस्तमाल होते हैं घर में यूज के जाते हैं use in homes and offices मतलब यह desktop computers को one person at a time use कर सकते है that's why it is used in home and offices तो यह हमारे पास desktop computer है next type है हमारे पास notebook computers notebook computers क्या होते हैं small in size होते हैं और low weight होते हैं having small size and low weight उसकी जो size होती है वो छोटी होती है notebook means as its name showing notebook मतलब आपकी जो एक book होती है notebook यह copy होती है उस size के यह computers होते हैं just like our tablets तो इसकी small size होती है और इसका जो वजन है वो भी कम होता है easy to carry we can easily carry these computers here and there तो इसको हम easily means these are the portable computers इसको हम कहीं भी ले जा सकते हैं जैसे के tablets हो गए यह हमारे laptops हो गए उसको हम easily move कर सकते हैं एक जगह से दुसी जगह जैसे के desktop computers को हम easily carry नहीं कर सकते प्रेफर टू स्टूडेंट्स एंड बिजनेस पेपल्स यह स्टूडेंट्स के लिए ज्यादा तर प्रेफर किये जाते हैं और बिजनेस पीपल्स के लिए प्रेफर किये जाते हैं उसके लिए जो best computers यूज़ के जाते हैं वो notebook computers हैं next third category है मारे पास micro computer की वो है laptop computers laptop computers are so called portable computers laptop computers को portable computers भी कहा जाता है portable computers कून से computer होते हैं portable computer वो computers होते हैं जिनको हम अपने साथ असानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जा सके हैं हम स्कूल ले जा सके उनिवर्सिटी ले जा सके विदाउट एनी डिफिकल्टी असानी से हम उन्हें ले जा सके हैं जैसा कि हम laptops को एक जगह से दूसरी जगह असानी से ले जा सकते हैं very small size and lightweight हमारे पास laptops काफी small size में available होते हैं और इनका जो वजन है वो भी काफी कम होता है become popular among computers laptop computers काफी ज़्यादा famous हो चुके हैं आजकल के computers में even के laptop computers ने desktop computers को भी replace कर लिया जितने भी office होते हैं आजकल वहां पर desktop की जगह laptop computers use के जाते हैं next है हमारे पास palm top computers palm कहते हैं हतेली को जो हमारे हाथ की हतेली होती है उसको palm कहते है तो यह वो computer है as its name showing palm top जो हमारे पास easily hand-helded computers हो hand-helded का क्या मतलब होता है hand-helded का यह मतलब होता है जो हमारे पास हातों में असानी से आ जाएं तो smallest laptop और called palm top जो सबसे छोटे laptops होते हैं इनको palm top कहते हैं जो के हमारे असानी से हात में आ जाते हैं easily fits in palm जैसा कि मैं आपको बता रहा हूं कि असानी से हतीली में fit हो जाते हैं आ जाते हैं small in size size में छोटे होते हैं इसलिए easily हम इने carry कर सकते हैं not include disk drive यह वह लैप टॉप होते हैं जिन में disk drive मुझूद नहीं होता है जैसा कि हमारे पास हर laptop में जो थोड़े बड़े size में होते हैं उनमें CD डलने की जगा होती है disk drive available होते हैं लेकिन हमारे पास palm top के अंदर disk drive available नहीं होता क्यों available नहीं होता क्योंकि यह small in size होते हैं हमारे पास जो lost है वो है PDA PDA computers stand for personal digital assistant इसको हम personal digital assistant कहते हैं यह हमारे पास function करते हैं एक phone की तरह जैसा कि हमारे पास एक smartphone होता है और जितनी functionality एक smartphone में होती है वो सारी functionality is PDA में available होती है also called smart phones इसको हम smart phones भी कहते हैं तो यह आज का lecture था further details about micro computers micro computers की further details थी desktop computer, notebook computers, laptop computers, palm top और PDA तो यह lecture number 7 आज हमारे पास close हो गया है classification of digital computer आज हमारा complete हो चुक है next lecture number 8 new lecture के new topic के साथ इंशालला next video आप देखेंगे तब तक के लिए take care crunchy आपिस्धियो के इंशाइशड़ी करो आप दू ही यारा आपिस्फेर यप्र आप हो आफी सूस्ड आपवे आप। झाल झाल